हम तेलंगाना में हैं और तेलंगाना में ये इस तरफ हरा भरा पहाड़ और इस तरफ खेत देखकर पता चलता है कि यहाँ पर बाढ़ वाड़ तो नहीं आती होगी, यहाँ पर पानी कहीं आ नहीं सकता, इस तरीके से पानी रुक नहीं सकता। तो यहाँ पर आप ये सोचिए कि सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर पानी कहाँ से आ रहा है। यहाँ पर पानी आ रहा है 250 किलोमीटर दूर महाराष्ट्र के बॉर्डर से, गोदावरी नदी से, बहुत दूर से। वहाँ से यहाँ के मुख्यमंत्री केसीआर पानी लेकर के आ रहे हैं और लोगों के खेतों तक पहुँचा रहे हैं। और यहाँ पर पानी की कोई कमी नहीं है और जब जहाँ सबसे ज़्यादा पानी होता है वहाँ पर सबसे ज़्यादा धान यानी चावल होता है। तो सबसे बड़ी चीज़ कि यहाँ के लोगों के पास चावल की खेती, धान की खेती इतनी है और यहाँ पर धान की पैदावार इतना है कि यहाँ के किसान धान ही लगाते हैं, धान ही उगाते हैं और धान किस तरीके से सड़क पर सुखाते हैं ये हम आपको गाड़ी में बैठ कर दिखाते हैं। आइए मेरे साथ। तो पूरे देश में धान की खेती पंजाब के बाद सबसे ज़्यादा तेलंगाना में होती है। उस तेलंगाना में होती है जो तेलंगाना एक समय सबसे ज़्यादा सूखा था। और इसका उदाहरण मैं आपको दिखा रही हूँ कैसे आप बस सामने अपनी नज़र टिकाए रखिएगा। पूरी देखिए, पूरी रोड पर धान बिछा हुआ है। यहाँ के किसान कैसे सड़कों पर धान सुखाते हैं, ये देखिए धान की बोरियां दिख रही होंगी आपको सड़क पर। आपको देखिए कैसे धान बिछा हुआ दिख रहा है। भैया क्या बात है, धान बो दिया है भैया, धान बो दिया है, ये उन्नति का धान बो दिया है केसीआर ने इधर तेलंगाना में।
We are very proud today, we are seed bowl of India. हम बहुत सीड्स भी देते हैं। We are rice bowl of India and we will continue to do so. इन सबके पीछे बस केसीआर साहब का विजन, मिशन, गोल, मेहनत, खून पसीना सब कुछ है।
ये तो बड़ी अचंभित करने वाली चीज है, बड़ी अनोखी चीज है जो मैं अभी देख पा रही हूँ। देखिए कहीं कहीं ना पन्नियों से ये देखिए ढक कर रखा हुआ है, कहीं कहीं दिखाई दे रहा है, कहीं कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। ये देखिए धान है, हर तरफ धान आपको दिखाई देगा। देखिए कैसे धान की बोरियां बंधी हुई रखी हुई हैं और देखो कैसे सुखाते हैं। ये देखिए सड़कों पर धान फैला हुआ है, ये कहीं दिखाई नहीं देगा जी, ये सिर्फ तेलंगाना में ही दिखाई देगा। और बड़ा अचंभित करने वाला है, बड़ा अलौकिक और बड़ा अविश्वसनीय ये मंजर, ये दृश्य मैं देख पा रही हूँ। देखिए सड़कों पर धान फैला हुआ है भाई।
सड़कों पर धान फैला हुआ है प्रज्ञा जी, इतना धान हो रहा है, इतना धान हो रहा है तेलंगाना में कि सड़कों पर फैला हुआ है। हम कभी-कभी देखते हैं कि उत्तर प्रदेश में अ, अ, क्या बोलते हैं, सरसों ऐसे सड़कों पर डाल देते हैं कि ताकि पिट जाए, ऊपर से गाड़ियां निकले।
हाँ हाँ।
लेकिन यहाँ खेतों से देखिए उधर एक, एक तालाब जैसा भरा हुआ है और ये पानी आया है गोदावरी से पाइपलाइन के जरिए और आया है यहाँ से 250 किलोमीटर दूर से, और दूर से पानी लिफ्ट करा कर लाया गया है और उससे इतनी तगड़ी, इधर दिखाइए, इधर दिखाइए, इतनी तगड़ी और इतनी, इतनी तगड़ी और इतनी भयंकर खेती की जा रही है धान की कि धान सड़कों पर फैला हुआ है, सुखाया जा रहा है।
हम्म। और ये भी नहीं कि सिर्फ एक ही तरफ है। अच्छा, और देखिए तुलना जी, देखिए,
धान ही धान, धान ही धान, धान ही धान। क्या अद्भुत है, क्या अतुलनीय है, क्या खेती है यार, क्या खेती है।
और ये इस तरह का उदाहरण भी है कि यहाँ की जो खेती बाड़ी है वो।
बहुत उन्नति वाली है, बहुत ही विकसित है, ये बात ठीक।
और अद्भुत और अतुलनीय हम सिर्फ इस वजह से कह रहे हैं दर्शकों, क्योंकि ये जो तेलंगाना है ये हमारे उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड के जैसे तक था, जैसे ही था, सूखा हुआ, पहाड़ी पहाड़ी पहाड़ियों से बीच-बीच में घिरा हुआ, लेकिन इसको खेती लायक ऐसे अद्भुत तरीके से बना दिया है जो अपने आप में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है प्रज्ञा जी।
हम्म।
ऐसा कहीं आज तक हुआ नहीं कि किसी सूखे हुए राज्य में इस तरीके से वो फसल उगा दी जाए जो फसल सबसे ज़्यादा पानी की डिमांड करती है, जो फसल सबसे ज़्यादा पानी मांगती हो।
आप सोचिए करती हो, बिल्कुल
धान सबसे ज़्यादा पानी मांगता है और इस प्रदेश में जहां पानी की सबसे ज़्यादा किल्लत थी, सबसे ज़्यादा परेशानी थी, उस प्रदेश में इतना धान पैदा हो रहा है। आप चलते रहिए अन्ना, चलते रहिए, चलते रहिए, चलते रहिए, चलते रहिए और धान देखते रहिए।
और आपको दिखता रहेगा। ये देखिए यहाँ बड़ा, ये देखिए, ये देखिए, यहाँ पर धान पीटा जा रहा है, धान पीटा, हाँ और सही।
जब सड़कों पर इतना धान है, ये देखिए मशीनों से ओसाई ओसाई करी जा रही है प्रज्ञा जी। कितना धान फैला हुआ है प्रज्ञा जी, क्योंकि अभी ये सड़क से इसलिए ख़त्म हो गया कि इधर अब पहाड़ पत्थर चट्टान आ गए हैं। आगे अभी फिर हम आपको दिखाएंगे जहां से खेत शुरू होंगे, वहां से फिर सड़कों के ऊपर भयानक धान फैला हुआ आपको, आपको दिखाई देगा। वो देखिए आगे जो कार जा रही है उस कार के पास से खेत शुरू हो गए हैं और उस खेत के पास से फिर से सड़कों पर धान ही धान, धान ही धान दिखाई देना शुरू हो जाएगा। ये देखिए,
तो ये देखिए कैसे ना धान की बोरियां रोड पर दिखाई दे रही हैं। इससे पता चलता है कि यहाँ का किसान जो है वो कितना खुशहाल किसान है। और खुशहाल क्यों नहीं होगा जब उसे मन मुताबिक सिंचाई के लिए पानी मिल रहा है, हर चीज़ मिल रही है, तो किसान खुश तो होगा ही। देखिए हर तरफ आपको धान दिखाई देगा और मैं गिनती जा रही हूँ, गिनती जा रही हूँ, गिनती जा रही हूँ, बोरियां ख़त्म नहीं हो रही हैं। ये फैला हुआ धान जगह-जगह पर इस तरह से इकट्ठा कर कर किसानों ने रखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर मशीनें भी चल रही हैं और यहीं रोड पे धान ओसाया भी जा रहा है, यानी जो उसका खरपतवार है, क्यों भरत जी, वो निकाला भी जा रहा है।
हाँ, क्योंकि धान जो स्टोर किया जाता है वो सुखा कर स्टोर किया जाता है।
हम्म,
पहले सुखाएंगे, अगर सुखाएंगे नहीं तो इसमें फंगस लग जाएगा और नमी रहेगी ना तो क्या लग जाता है, वाइट वाइट सा वो, वो लग जाता है।
हम्म, हम्म, फफूंदी लग जाती।
हाँ, फफूंदी वो ना लगे इसके लिए इसको पूरी तरीके से सुखाया जाता है पहले। जब सूख जाता है फिर बोरों में भरकर या बखारियों में या स्टोर में रख दिया जाता है।
हम्म, हम्म।
फिर ये सूखा रहता है, फिर दरा कर इससे चावल निकाल लिया।